यह कहानी है एक ऐसे अभियान की जिसका मकसद था हजारों लोगों में से एक आवाज ढूंडने का एक आवाज ऐसी जो बुलंद रहे जब हजारों खामोश रहे एक आवाज ऐसी जो हजारों जूट को सच से जुकाए एक आवाज जन प्रहरी की जो जब अपने आसपास देखे तो समस्या नहीं समाधान पर ध्यान दे एक आवाज जो रहा दिखाए हजारों को एक आवाज जो हावी पड़े बाहूबल और धन बल पर एक आवाज जो हो हर भरतिय की महिलाओं की उत्पीडित समुदायों की बद इसी ही अवाज को ढूंडने निकले हम पत्रिका जन प्रहरी अभ्यान के समुद राजस्थान, मध्यप्रदेश और 36 गड़ की गलियों, घरों, गावों और चप्पे चप्पे पर हर कोने तक गए हम। सौ दिनों तक चले इस अभ्यान की आवेदन प्रक्रिया में, पत्रिका परिवार के प्रयासों से हमने आखिर ढूंड ही निकाली ऐसी एक नहीं, 11,000 से भी अधिक बुलंद आवाज हैं। इन आवाजों में से उभ्रे 1400 जन प्रहरी, जिन में था जज़वा और हुनर, देश के नित्रित्व की कमान संभालने का। इन आवाजों को बुलंद करने के लिए आयोजित किये गए 1,500 से भी ज्यादा कारिक्रम। हमारा लक्ष कीवल इन जागरूक नागरिकों में से जन प्रहरीयों को ढूंड निकालना ही नहीं था, बलकि उन्हें प्रशक्षित और सशक्त बनाना भी था। अब हमारे जन प्रहरी अपने महले, क्षेत्र और राज्य में जन नित्रत्व करने का जिम्मा उठाएंगे। क्योंकि ये कहानी पूरी तब ही होगी जब जन प्रहरी हर अन्याय, समस्या और भेदभाव के खिलाफ आवाज उठाएंगे।